Mission government job YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबाएँ, जिससे शिक्षक से जुड़ी कोई भी चीज़ आपसे दूर न रहे। नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है mission government job YouTube channel में। दोस्तों, REET शिक्षक भर्ती के अगर आप स्टूडेंट हो या फिर उसके एग्ज़ाम देने की आप सोच रहे हो तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर आपको पूरी बातें पता चलेगी जो आपके सवाल है कि REET की भर्ती कब जारी होगी, विज्ञप्ति कब जारी होगी, पैटर्न क्या रहेगा और वेटेज क्या रहेगा। इसके संबंध में बहुत बड़ी खबर देखने को मिली है। आपको इस पूरे वीडियो में आपकी पूरे डाउट क्लियर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और वीडियो शुरू करते हैं उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि एजुकेशन से जुड़ी प्रत्येक न्यूज़ हम आप तक सबसे पहले उपलब्ध करवाते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके इतने ज़्यादा कमेंट मुझे प्राप्त हुए कि REET के संबंध में वीडियो बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया। मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि आपके द्वारा कितने ज़्यादा कमेंट यहां पर किए गए हैं। प्रत्येक व्यक्ति द्वारा REET के बारे में ही पूछा गया है कि REET की विज्ञप्ति कब जारी होगी। इसी बीच मैंने सुबह यूट्यूब पर एक फर्जी खबर को वायरल होते देखा, जिसके अंदर REET की विज्ञप्ति जो है वो अगले साल 2021 के अंदर होगी, ऐसी बात की गई है। दोस्तों, सबसे पहले तो आपको ये क्लियर करना चाहता हूं कि विज्ञप्ति की इस प्रकार की कोई भी खबर नहीं है कि अगले साल विज्ञप्ति होगी या फिर अगले साल यहाँ पर परीक्षा होगी या फिर अगले साल विज्ञप्ति निकलेगी। इस प्रकार की कोई भी न्यूज़ अभी तक ऑफिशियली घोषित नहीं हुई है। तो अब हम बात करते हैं कि विज्ञप्ति कब निकलेगी। तो दोस्तों, आपको बताना चाहता हूं कि इस समय REET की भर्ती जो है वो सबसे बड़ी पहेली बनी हुई है। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने 2 सितंबर यहां पर एग्जाम की डेट बताई है, परंतु दोस्तों आपको बताना चाहता हूं कि आज अखबार के अंदर एक न्यूज आई है, वो मैं आपको दिखाऊंगा। उससे आप अनुमान लगाइएगा कि क्या 2 सितंबर को REET कराना संभव है। आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर मुझे बताइएगा कि इस हिसाब से क्या भर्ती 2 सितंबर को होगी, एग्जाम 2 सितंबर को क्या, क्या हो पाएगा। दोस्तों, आप यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर न्यूज़ है कि 15 भर्तियों के सैंतीस हजार पदों पर परीक्षाओं की तिथियों को लेकर लॉकडाउन हटने के बाद होगा निर्णय। आपको पता है कि 17 तारीख तक जो है वो लॉकडाउन बढ़ चुका है और आगे भी बढ़ने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। और 15 जो भर्तियां हैं दोस्तों, REET की बात नहीं कर रहा हूं मैं, REET के अलावा जो 15 भर्तियां हैं उसके सैंतीस हजार पदों को लेकर और परीक्षा तिथियों को लेकर लॉकडाउन हटने के बाद निर्णय होगा। आज जैसा कि आप जानते हैं कि चार परीक्षा तिथियां जो है वो चार एग्जाम की परीक्षा तिथियां यहां पर कैंसिल की गई है आरपीएससी द्वारा और राजस्थान सरकार द्वारा। अब जो चार परीक्षाएं तिथि जो कैंसिल हुई है सबसे पहले वो भर्तियां होगी, और चार परीक्षाओं के साथ में ये जो 14 परीक्षाएं आप यहां पर देख सकते हो वो सबसे पहले पूरी होगी।
और जैसा कि आप सभी को पता है कि Rajasthan board of secondary education जो है वो रीट करवाता है और वही आपके दसवीं और बारहवीं बोर्ड की परीक्षाएं भी करवाता है। और सबसे पहले यहाँ पर बोर्ड क्लियर कर चुका है कि दसवीं की परीक्षाएं और बारहवीं की परीक्षाएं पहले होगी, उसके बाद रीट के भर्ती जो है वो होगी। अब आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे शिक्षा मंत्री जी ने जो 2 सितंबर को बताया है उससे किस प्रकार पूरा करेंगे वह मैं अभी तक नहीं जानता। क्या आपको लगता है कि वाकई में शिक्षा मंत्री जी 2 सितंबर को एग्ज़ाम करवा पाएंगे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो यह तो बात हो गई विज्ञप्ति की कि विज्ञप्ति की ऑफिशियल कोई भी न्यूज़ अभी नहीं है। सबसे बड़ी पहली विज्ञप्ति यहाँ पर बनी हुई है। और दोस्तों वीडियो के बीच में आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो ज़रूर करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमें ज़रूर सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ें, क्योंकि आपके लिए ऑथेंटिक और सबसे पहले न्यूज़ हम आपके लिए उपलब्ध लेके आए हैं। और आप अफवाहों से बच के रहिएगा और रीट की किसी भी प्रकार की अफवाह पर विश्वास नहीं कीजिएगा, क्योंकि लाइक और व्यूज़ के चक्कर में जो है वो गलत न्यूज़ यहाँ पर आपको देते हैं। इसलिए अच्छे और सच्चे न्यूज़ चैनल के साथ जुड़िए। और चलिए अब दूसरी बात करते हैं यहाँ पर। यह तो बात होगी विज्ञप्ति की और दूसरी बात है परीक्षा पैटर्न की। दोस्तों परीक्षा पैटर्न जो है वो 100% चेंज नहीं होगा, इस चीज़ का मैं आपको विश्वास दिलाना चाहता हूँ। हालांकि शिक्षा मंत्री ने शुरू के अंदर कहा था कि परीक्षा पैटर्न हम चेंज करेंगे, परंतु अभी जो स्थिति है उसके अंदर मुख्यमंत्री जी और शिक्षा मंत्री जी के सिर्फ यही बात है कि कैसे कैसे एग्ज़ाम पूरा हो जाए और एग्ज़ाम पूरा करवाने की 2 सितंबर को बात है, तो ना तो मीटिंग होगी ना और कुछ होगा। पैटर्न अगर 2 सितंबर को एग्ज़ाम होना है तो परीक्षा पैटर्न वही रहेगा, 100% चेंज नहीं होगा। ये बात होगी पैटर्न की। उसके बाद बात है वेटेज की। वेटेज जो पूर्व की भांति ही रहेगा, ये चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। जो लोग यहाँ पर सपने ले रहे हैं कि जो वेटेज है वो कम होगा या फिर नब्बे दस होगा या नब्बे पाँच होगा, तो इस प्रकार की कोई भी न्यूज़ यहाँ पर देखने को नहीं मिली है, अभी तक नहीं मिली है। अगर वाकई के अंदर आगे जाता, हालांकि शिक्षा मंत्री जी और उपेंद्र यादव ने यहाँ पर भरोसा दिलाया है कि नब्बे दस का यहाँ पर वेटेज कम होगा, परंतु अभी तक ऐसे कोई ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं है और लग भी नहीं रहा है, रहा है कि वेटेज जो है वो कम होगा। इसलिए वेटेज की भी आप चिंता ना करें, जैसे ही कोई ऑथेंटिक न्यूज़ आएगी हम आपको पहुंचा देंगे। और तीसरी खबर यहाँ पर आपको।